आज से पहले शायद आपने ऐसे फेस मास के बारे मिं नहीं सुने होंगे के खुझ के फेस मास है यह बने गा तूब्र से और क्राओं फ्लोवर से यानि मकी का आटा से घosen चीरा और मकी का आटा से यह declared यानि यह फेस को बनाएगा वह太ünüz याप के यसे वह स्केन आपके यान देगा और दे घूर या है वितल है यह तो आपके मिटन आपके स्क्राइगा है से इता दिकास्पली इसे द्लूर आपके छप्लो स्कॉत अनगे में निए वीडियो देखते हो वो तो जानती हो एंटी जो भी टीप में आपके साथ शेर करती हूं उन सभी बहुत ही कारीगर होता है बहुत ही helpful होता है तो उन में से फ्रेंस ये भी बहुत ही असरदार होगा इसे जरूद ट्राइ करना तो चलिए शूरू करते हैं सभी को वेलकम करते हैं special care oneself में मैं हूँ आपकी दोड़ शीशा आगे बढ़ते हैं जान लेते हैं इसे कैसे बनाया जाता है कैसे इस्तमाल किया जाता है पर दोस्तों वीडियो को आगे देखने से पहले सबसे मैं एक ही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ है आप मेरे वीडियो को एक लाइक ज प्लीस मेरे चैल को सब्सकाइब भी कर ले और बेल बटन को भी प्लिक कर ले ताकि आगे जब भी मैं कोई नया सब वीडियो लाओ उसके नोटिफिकेशन आपके पास पॉच जाए तो चलिए आगे बढ़ते हैं जानते हैं इसको कैसे बनाया जाता है कैसे इस्तिमाल किया जाता है तो जैसे के मैंने फेडिंग में भी लिखा है और पहले आपको बोल भी दिया है क्या यह जो फेस मांक से यह बनेगा क्यूकंबर से और बनेगा फ्रेंस कॉन फ्लोर से यानि खीरा और मक्की का आटा से खीरे में बहुत ज्यादा मात्र में वाटर रहता है जो आप यंदाने में हील्प करे अपकी स्किन का रिंगल उप खीरे का काम ये है तो और वेक्की को ना दोने के बाद छील्का को रुमुक कर लेना है assessor कद्थ कर सक जूस निकाल लेना रही या आप गैंडर के मदर से लूसर के मदल जैसे भी हो घीरि का जूस आपको निकाल लेना हो नेक्स आपको जोड़ना है मक्की काटा जैसे ?? करन प्लोवर लेना है आपको दो चमच। इसका क्या फाइदा ये तो मैं आपको बोली चुकी हूँ तो आपको दो चमच। जोड़ना है। प्रेंस, क्रॉण फ्लोवर दो चम्म से बाद में ज्यादा भी चाहिए, तो आप इसमें जोड सकते हैं, पर पैकेट को अपनी साथ ही रखें, क्योंकि यह ज्यादा पतला हो जाता है आपकी यह फेस्पैक, तो आपको थोड़ा बहुत फिर से पॉन इसमें एड करना है, तो प्रेंस, क्या में ज्यादा है हनी यानी शहएड़, शहएद फ्रेंस बहुत हैं, अच्छा रहता है इसकीन के लिए, यह आपकी इसकीन को ग्लोई स्कीन दिलाएगा, विंकल को मिटाएगा, जीन ब्राइट और फ्यार बनाने के लिए भी हेलप करेगा और टाइड भी बना स्कें कि लिए ये तेन को मिटाथा है रिंखिल को मिटाता है डोएज लिए और फिया ग्लूएज स्कीन दिलाता है पिम्पल बगरा को भी रिंख भी कम करने के लिए help भी। आमंड आल में बहुत सारा बीटमिन E रहता है जो आपकी Da suicide को बनाता है, धो हम लोगे जोरेंगे एक जमज । आमंड आउल में अभी क्या करेंगे servir को छे सी करेंगे। निस्ट करने के बाद देखेंगे यह जो फेस पैक बन रहा है यह ताइट बन रहा है क्या नहीं यह थोड़ा ठीक होना चाहिए क्योंकि यह एक टाइटनिंग फेस मार्क्स है तो आपको इसको ठीक बनाना है ठीक बनाने के लिए इसमें आप और भी कॉन फ्लोवाट जोर सकते हैं या यह ज्यादा पतला हो जाता है त इसमें आप क्यूकंबर का जो जूस अपनी निकाल के रखें वो जोड़े इससे अच्छे से मिस्ट करें अभी क्या करना है अभी फ्रेंस पहले तो आपको अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना और उसके बाद धो लेना है इसके बाद ही इस फेस मास को आपको लगाना है इसे आप आपके अंग उंगली से ब्रश से या आप चम्मच के मदश से इसे फुल फेस में लगाए और इसे जब भी लगाते हो तब नीचे से उपर की तरफ खीच खीच के आपको एपलाई करना है तो ही फ्रेंस आपके स्कीन टाइट बनेंगी तो याद रखे जब भी फेस पैक लगाओंगे तब नीचे से उपर की तरफ ही खीच के लगाओं तो फ्रेंस उपर की तरफ ही फेस आपके टाइट बनेंगे नहीं तो आप नीचे की तरफ फेस पैक को लगाओंगे तो फेस पैक आपके स्कीन को नीचे की तरफ ही खीचेगा और यह आपकी स्कीन क धिला बना सकता है तो इस चॉपर की तरफ़ कीछ घीचपक की आप को फेस पेकपक पढे करना है और इसको आखों के चारों तरफ बैले DR system या 20-25 मिलें भी यह सूख जाता है और इससे ज्यादा टाइम लगे तो फ्रेंस आप रखें जब तक नहीं ड्राइब हो तब तक अपने फेस में लगा के रखें कम से कम फ्रेंस आदा गंटा आपको लगा के रखना ही है और उसके बाद फ्रेंस आपको नॉर्मल जो वाटर ह हुआ कोरीन अब धाने वाटर से दोना है ऐसा नहीं क्या आपको प्रेंग करना है यानि गोल गोल भूमाके नहीं धोना है 5 पानी को अपने फेसे में छी requirements आप्जी Chance % & इससे आप continue करें, आप continue करते हो तो friends आपके face का wrinkle मिटा देगा, फिर से tight बना देगा, skin को bright भी बनाएगा और skin में glow भी लाएगा, अभी continue कितना दिन करना है यह आप सोच रहा हो, तो हथे में friends इसे चार दिन जरूर apply करें, जिनके भी skin delay हो चुके हैं, जिनके wrinkle आ चुका है, ग्लो खो चुका है, या 30 प्लस जिनके उमर हो चुके हैं, वो friends इसे हपते में चार दिन जरूर करें, और जो लोग चाते हो, क्या future में आपके skin delay ना बने, skin में wrinkle ना आए, या glow ना खोए, तो अभी से यह करना चाते हो, तो friends, 18 साल से लेके कोई भी इसे कर सकते हो, इसे हपते में 3 दिन जरूर करें, तो friends यह था आज का tips, बहुत ही असरदार tips है, इसे जरूर ट्राइ करना आशा करती हूँ, यह बहुत ही helpful होगा आपके लिए, वीडियो को लाइक करना मत बुलना, वीडियो को share करें, चैन को subscribe क करें और वीडियो को लाइक भी करें, तो आज के लिए इतना ही मैं फिर रिटर आउँगी को अच्छा सा beauty tips या health tips के साथ, थैंक्स पूर वाचिए, बाई and टेक केर